नमस्कार, सुप्रभात, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं आपके साथ प्रीति और आप देख रहे हैं सुबह सात बजे। आइए एक नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। सीपीएम ने ममता बनर्जी और केंद्र सरकार पर साठगांठ के लगाए आरोप। कोलकाता रैली में धर्मनिरपेक्ष ताकतों को साथ लाने पर दिया जोर। टीएमसी ने कहा मौका परस्त है सीपीएम। डीडीसीए पर दिल्ली सरकार की जांच रिपोर्ट में अरुण जेटली का जिक्र नहीं। बीजेपी ने कहा माफी मांगे केजरीवाल। आम आदमी पार्टी ने जांच से भागने के लगाए आरोप। छत्तीसगढ़ में शहरी निकाय चुनाव के लिए नक्सल पीड़ित इलाकों में मतदान शुरू। बाकी जगहों पर आठ बजे से मतदान। ग्यारह निकायों के लिए दांव पर एक हजार से ज्यादा उम्मीदवारों की किस्मत। Startup India stand up India का खाका 16 जनवरी को होगा पेश। मन की बात में प्रधानमंत्री का ऐलान, गरीबों को योजनाओं का आसानी से फायदा पहुंचाना सरकार का लक्ष्य। और नेपाल के जोगबनी, विराटनगर, राजविराज और जनकपुर में पुलिस और मधेसी प्रदर्शनकारियों में झड़प। मधेसी नेता राजेंद्र महतो सहित 16 जख्मी। मधेसी संगठनों के सुरक्षाकर्मियों के खिलाफ कार्रवाई की मांग। सीपीएम ने कोलकाता रैली में ममता बनर्जी और केंद्र सरकार पर साठगांठ के आरोप लगाए हैं। सीपीएम की ये रैली पार्टी के विशेष अधिवेशन के मौके पर हुई। इस अधिवेशन में पार्टी अपनी खोई जमीन पाने का रास्ता तलाश रही है। 2016 में सीपीएम के लिए पश्चिम बंगाल और केरल में सत्ता फिर से हासिल करने की चुनौती है।
कोलकाता रैली में सीपीएम महासचिव सीताराम येचुरी ने ममता बनर्जी को हराने के साथ साथ केंद्र सरकार के खिलाफ संघर्ष की जरूरत बताई। ब्रिगेड मैदान में पार्टी की एक बड़ी रैली में दिए भाषण में उन्होंने सभी धर्मनिरपेक्ष ताकतों को साथ लाने पर जोर दिया।
बंगाल बचाने के लिए तृणमूल को हटाना है, देश को बचाने के लिए आज हमें इस सांप्रदायिक ताकतों की सरकार को हटाना है।
सीताराम येचुरी के अलावा भी सीपीएम के सभी बड़े नेताओं ने ममता बनर्जी और बीजेपी की आलोचना की।
এই বিজেপি গরিব মানুষের ডাল রুটি নিয়ে টান দিয়েছে, এই বিজেপিকে সরাতে হবে। তাই এই মিটিং থেকে আমাদের প্রথম আওয়াজ, বিজেপি হটাও, দেশ বাঁচাও।
जब दादरी का कांड हुआ, जब एक निर्दोष मोहम्मद इखलाक के ऊपर घर के अंदर घुसकर उनकी हत्या हुई, जब देश भर में बुद्धिजीवियों ने उसके खिलाफ आवाज उठाई। इतनी शर्म की बात है, सिर झुक जाता है कि उस समय जो बंगाल की एमपी है वो कहाँ थे?
सीपीएम नेता मोहम्मद सलीम ने आरोप लगाया कि ममता बनर्जी अपने भ्रष्टाचार को छुपाने के लिए केंद्र सरकार का साथ दे रही हैं।
গরিব মানুষ বিরোধী আইন একটার একটা পাস হয়ে গেল। তৃণমূলের এতগুলো এমপি দিদি বলে দিয়েছেন স্পিকটি not. Modi Amit Shah রেগে যায়, বাবা এমন কোন কথা বলিস না।
इस रैली में सीपीएम अपनी राजनीति और रणनीति दोनों तय करेगी। बहस इस मुद्दे पर भी है कि क्या पार्टी कांग्रेस के साथ कोई चुनावी तालमेल कर सकती है। हालाँकि पार्टी ये बखूबी समझ रही है कि पश्चिम बंगाल में उसे सत्ता में लौटना है तो मुसलमानों में अपने खोए जनाधार को हासिल करना होगा।
कोलकाता के ब्रिगेड ग्राउंड में जमा हुए लाखों लोग इस बात का सबूत हैं कि सीपीएम का पश्चिम बंगाल में अभी भी मजबूत जनाधार बचा हुआ है। लेकिन इस प्लेनम में पार्टी को वो रास्ता खोजना होगा जो उसे 2016 में वापस सत्ता में ला सके। कैमरामैन मनोज के साथ श्याम सुंदर, Rajya Sabha TV, कोलकाता।
इस बीच तृणमूल कांग्रेस ने सीपीएम के पूर्ण अधिवेशन की शुरुआत के मौके पर हुई रैली को फ्लॉप शो करार दिया है। टीएमसी ने महासचिव पार्थ चैटर्जी ने दावा किया कि रैली में बहुत कम संख्या में लोग पहुँचे। वहीं टीएमसी नेता सुदीप बंदोपाध्याय ने सीपीएम को देश की सबसे ज्यादा मौका परस्त पार्टी बताया। उन्होंने कहा कि सीपीएम ने 2008 में यूपीए सरकार को गिराने का प्रयास किया था, जबकि उन्नीस सौ नवासी में राजीव गांधी सरकार के खिलाफ कांग्रेस विरोधी शक्तियों की मदद की थी। केंद्र सरकार अगले साल 16 जनवरी को startup India stand up India की कार्य योजना पेश करेगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रविवार को मन की बात कार्यक्रम में इसका ऐलान किया। कार्यक्रम का मकसद स्टार्टअप वेंचर्स को धन मुहैया कराने के लिए बैंकों को प्रोत्साहित करना है, साथ ही जमीनी स्तर पर उद्यमशीलता को बढ़ावा देना है। प्रधानमंत्री ने कहा कि सरकार का लक्ष्य गरीबों और हकदारों को योजनाओं का आसानी से फायदा पहुंचाना है।
मेरी तरफ से सभी देशवासियों को क्रिसमस की भी बहुत बहुत शुभकामनाएँ और 2016 के नववर्ष की भी बहुत बहुत शुभकामनाएँ।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने साल के आखिरी मन की बात कार्यक्रम की शुरुआत कुछ इस अंदाज में की। कार्यक्रम की पंद्रहवीं कड़ी में उन्होंने देश की विविधता का जिक्र करते हुए कहा कि त्योहार समाज के पिछड़े तबकों की आर्थिक गतिविधियों का जरिया हैं। प्रधानमंत्री ने नए साल में आतंकवाद, ग्लोबल वार्मिंग और प्राकृतिक आपदाओं से मुक्ति के साथ साथ खुशहाली की उम्मीद भी जताई।
2016 का वर्ष आप सभी के लिए ढेरों खुशियाँ लेकर के आए, नया उमंग, नया उत्साह, नया संकल्प आपको नई ऊंचाइयों पर पहुंचाए। दुनिया भी संकटों से मुक्त हो, चाहे आतंकवाद हो, चाहे ग्लोबल वार्मिंग हो, चाहे प्राकृतिक आपदाएँ हो, चाहे मानव सर्जित संकट हो, मानव जात सुख चैन की जिंदगी पाए।
प्रधानमंत्री ने डीबीटी स्कीम के सफलतापूर्वक लागू होने पर संतोष जताया। उन्होंने कहा कि अब तक कई योजनाओं के करीब चालीस हजार करोड़ रुपए सीधे लाभार्थी के खाते में पहुँच चुके हैं। उन्होंने startup India, stand up India को युवा पीढ़ी के लिए बड़ा अवसर बताया और 16 जनवरी को इसका खाका पेश करने का ऐलान किया।
16 जनवरी को भारत सरकार startup India, stand up India, उसका पूरा एक्शन प्लान लॉन्च करने वाली है। कैसे होगा, क्या होगा, क्यों होगा, एक खाका आपके सामने प्रस्तुत किया जाएगा। और इस कार्यक्रम में देश भर की आईआईटी, आईआईएम, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज, एनआईटीज, जहां जहां युवा पीढ़ी है, उन सबको लाइव कनेक्टिविटी के द्वारा इस कार्यक्रम में जोड़ा जाएगा।
मन की बात कार्यक्रम में प्रधानमंत्री ने लोगों को विकलांग की जगह दिव्यांग शब्द का इस्तेमाल करने का सुझाव भी दिया। उन्होंने मध्य प्रदेश के सीहोर जिले के भोजपुरा गाँव के एक बुजुर्ग कारीगर दिलीप सिंह मालविया का जिक्र किया और बिना मजदूरी के 100 शौचालयों का निर्माण करने के लिए उनकी तारीफ भी की। उन्होंने 12 से 16 जनवरी तक रायपुर में होने वाले राष्ट्रीय युवा महोत्सव के लिए विचार और सुझाव भी मांगे।
प्यारे देशवासियों, फिर एक बार नववर्ष की 2016 की ढेर सारी शुभकामनाएँ।
Bureau report, Rajya Sabha TV.
बहुत बहुत
और प्रधानमंत्री के मन की बात कार्यक्रम पर विपक्ष ने आरोप लगाए हैं। विपक्ष का कहना है कि प्रधानमंत्री पब्लिक ब्रॉडकास्ट सिस्टम का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं और अपने मन की बात जबरन जनता पर थोप रहे हैं।
यह बहुत अच्छे ढंग से मनाई होगी आप हर कोने में से लगातार
प्रधानमंत्री के मन की बात कार्यक्रम को लेकर विपक्ष ने ऐतराज जताया है। कांग्रेस नेता मनीष तिवारी ने कहा कि पब्लिक ब्रॉडकास्ट सिस्टम के इस्तेमाल का अधिकार विपक्ष को भी मिलना चाहिए।
ऑल इंडिया रेडियो का प्रधानमंत्री दुरुपयोग कर रहे हैं। प्रसार भारती के कानून में ऐसा कोई प्रावधान नहीं है जिसके तहत प्रधानमंत्री या सरकार इस तरह से ऑल इंडिया रेडियो का या दूरदर्शन का दुरुपयोग कर सके।
वहीं जेडीयू का कहना है कि प्रधानमंत्री दूसरों का दर्द नहीं सुनते, सिर्फ अपनी मन की बात को ही जनता पर थोपते हैं।
इसके लिए पूरे
वो अपने मन की बात करते रहेंगे या कभी जनता के मन की बात भी सुनेंगे? किसानों का भी दर्द सुनेंगे, सैनिक की विधवाओं का भी दर्द सुनेंगे, मजदूरों का भी दर्द सुनेंगे या अपने मन की बात ही थोपते रहेंगे?
सरकार बनने के बाद प्रधानमंत्री लगातार मन की बात कार्यक्रम के जरिए देश की जनता से जुड़ते हैं, लेकिन पहली बार प्रसार भारती एक्ट का हवाला देते हुए विपक्ष ने इस मामले में समान अधिकार की बात कही है।
2015 की तैयारियाँ चल रही। भारत विविधताओं से भरा हुआ है, त्योहारों की भी भरमार लगी रहती है।
Bureau report, Rajya Sabha TV.
एक त्योहार गया नहीं कि दूसरा।
डीडीसीए मामले में नया मोड़ आ गया है। बीजेपी ने जांच समिति की रिपोर्ट का हवाला देते हुए दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को वित्त मंत्री से माफी मांगने की मांग की है। बीजेपी ने कहा है कि रिपोर्ट में कहीं भी अरुण जेटली का नाम नहीं है। वहीं आम आदमी पार्टी ने कहा है कि बीजेपी जांच से क्यों घबरा रही है।
इस रिपोर्ट को दिखाकर बीजेपी दावा कर रही है कि डीडीसीए मामले में कहीं भी अरुण जेटली का नाम नहीं है। बीजेपी की मांग है कि अब दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल वित्त मंत्री से माफी मांगें और कोर्ट में जाकर अपनी गलती कबूल करें।
उनकी ही इंक्वायरी कमेटी ने अपने इन्वेस्टिगेशन के बाद ये साफ कर दिया कि जेटली जी के ऊपर किसी किस्म का इल्ज़ाम साबित नहीं होता है। जेटली जी ने उनके खिलाफ कोर्ट में जो डेफेमेशन का केस किया है, उस कोर्ट में भी जाके वो अपनी गलती इकरार करें।
उधर आम आदमी पार्टी का कहना है कि जिस चेतन सांघवी कमीशन की रिपोर्ट का हवाला बीजेपी दे रही है, उसी रिपोर्ट में एक स्वतंत्र समिति से जांच की सिफारिश भी की गई है।
ये जो इस इंक्वायरी कमेटी की रिकमेंडेशन है कि आप कमीशन ऑफ इंक्वायरी जो बनी हुई है, कृपया लेफ्टिनेंट गवर्नर से कह के उसको बंद करिए। प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट 1988 के तहत, चूंकि आप पब्लिक सर्वेंट है जैसा कि रिपोर्ट कहती है, तो प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट के तहत जांच करा लीजिए।
दिल्ली सरकार ने डीडीसीए मामले की जांच के लिए तीन सदस्यीय कमेटी गठित की है। हालांकि इस कमेटी के गठन को उपराज्यपाल नजीब जंग ने असंवैधानिक करार दिया है। उपराज्यपाल के अनुसार जांच कमेटी गठित करने का अधिकार दिल्ली सरकार को नहीं है, क्योंकि दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा हासिल नहीं है। रविंद्र सिंह श्योराण के साथ प्रणब गोस्वामी, Rajya Sabha TV.
बिहार के दरभंगा में इंजीनियरों की हत्या का मामला गर्माता जा रहा है। एक तरफ जहां पुलिस अपराधियों को जल्द से जल्द पकड़ने का दावा कर रही है, वहीं विपक्ष राज्य की कानून व्यवस्था पर सवाल उठा रहा है।
दो इंजीनियरों की हत्या के बाद बिहार में कानून व्यवस्था पर सवाल उठने लगे हैं। विपक्ष का कहना है कि अपराधी कानून की धज्जियां उड़ा रहे हैं।
दुखद है, जघन्य है और लालू यादव नीतीश कुमार को स्वयं बिहार की जनता को जवाब देना पड़ेगा।
बिहार की स्थिति बहुत ही बुरी हो चुकी है। बिहार में कुछ भी सही नहीं है।
उधर पीड़ित के परिवार वाले इस घटना के बाद डरे हुए हैं। परिवार वालों का कहना है कि राज्य सरकार को अपराध को रोकने के लिए ठोस कदम उठाने चाहिए।
पूरा जंगल राज है, इसे एकदम भ्रष्ट प्रशासन और भ्रष्ट सरकार की ये हम लोग बोले कि मेंटलिटी डेफिनेटली हमारी मदद की जाए।
वहीं जेडीयू और आरजेडी का दावा है कि अपराधियों को जल्द पकड़ लिया जाएगा।
जिन लोगों ने ये अपराध किया है उनके साथ पूरी सख्ती से सरकार निपटेगी और सरकार जो है इस काम में मुस्तैदी से लगी हुई है।
जो भी लोग इसमें इन्वॉल्व हैं, जो भी वजूहात हैं, वो सामने आएँगे और वो आकाश में हो, पाताल में हो व्यक्ति, वो ढूंढ के लाया जाएगा और कानून के सम्मुख समक्ष उसके लिए जो सबसे सख्त से सख्त सजा होगी वो होगी।
पुलिस भी दावा कर रही है कि कानून के हाथों अपराधी बच नहीं पाएँगे। पुलिस ने इस मामले में दो गुटों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर कुछ लोगों को हिरासत में भी लिया है।
मुकेश पाठक और विकास झा का नाम आ रहा है। कुछ और लोगों की भी संलिप्तता स्थानीय या फिर मुजफ्फरपुर के भी क्रिमिनल का हो सकता है।
शनिवार को सड़क निर्माण का मुआयना करने के वक्त इन दोनों इंजीनियरों की दिन दहाड़े हत्या कर दी गई थी। ब्रजेश कुमार और मुकेश कुमार नाम के ये इंजीनियर एक निजी सड़क निर्माण कंपनी के कर्मचारी थे। Bureau report, Rajya Sabha TV.
Chhattisgarh में आज 11 शहरी निकायों के लिए मतदान हो रहा है। इसमें भिलाई नगर निगम, चार नगर पालिका, छह नगर पंचायत शामिल हैं। इन चुनाव में कुल एक हजार चौसठ उम्मीदवार मैदान में हैं। 821 मतदान केंद्रों पर करीब छह लाख बीस हजार एक सौ मतदाता मेयर, नगर पालिका और नगर पंचायत के अध्यक्षों और 241 पार्षदों को चुन रहे हैं। नक्सल पीड़ित इलाकों में सुबह सात बजे से दिन में तीन बजे तक और बाकी जगहों पर सुबह आठ बजे से शाम पांच बजे तक मतदान होगा। राज्य निर्वाचन आयोग के मुताबिक शांतिपूर्ण और सुचारू मतदान के लिए पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। मतगणना 31 दिसंबर को की जाएगी। कर्नाटक, तेलंगाना और महाराष्ट्र की 38 विधान परिषद की सीटों के लिए कल वोट डाले गए। इनमें स्थानीय निकाय के प्रतिनिधियों ने वोटिंग की। इसमें कर्नाटक विधान परिषद की 25 सीटों के लिए वोटिंग हुई है।
तीन राज्यों की 38 विधान परिषद की सीटों के लिए रविवार को वोट डाले गए। इसमें कर्नाटक की 25 सीटों के लिए वोटिंग हुई। इनमें हासन, कोलार, मैसूर, शिमोगा, बीदर, बीजापुर, बेल्लारी, बेंगलुरु ग्रामीण और शहर सीटें शामिल हैं। चुनाव में आठ महिलाओं समेत 125 उम्मीदवार मैदान में थे। महाराष्ट्र विधान परिषद की सात सीटों के लिए मतदान का काम पूरा हो गया है। इसमें सोलापुर, कोल्हापुर, अकोला, अहमदनगर धुले जिले की एक एक सीट और मुंबई की दो सीटें शामिल हैं। नागपुर स्थानीय निकाय निर्वाचन क्षेत्र में पहले ही निर्विरोध निर्वाचन हो चुका है। वोटों की गिनती बुधवार को होगी। तेलंगाना विधान परिषद की छह सीटों के लिए भी वोट डाले गए। इनमें से दो दो सीट रंगारेड्डी और महबूबनगर जिले की हैं। इसके अलावा नालगोंडा और खम्मम की एक एक सीट शामिल हैं। स्थानीय निकाय के प्रतिनिधियों ने 19 उम्मीदवारों की किस्मत का फैसला किया। इन सभी सीटों पर वोटों की गिनती 30 दिसंबर को होगी। 12 विधान परिषद में से टीआरएस के छह उम्मीदवार निर्विरोध चुने जा चुके हैं। Bureau report, Rajya Sabha TV.
और आप बने रहे हमारे साथ, हम लौट रहे हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।
My heart is beating, keeps on repeating.
I'm waiting for you.
आज हैं हमारे साथ मशहूर गायिका प्रीति सागर।
जैसे गाना शुरू हुआ तो महबूब स्टूडियो में ये ये शुरू हो गया कि ये कौन गा रहा है ये ये लता जी तो नहीं है, ये आशा जी तो नहीं है, तो ये कौन है फिर, कौन गा रहा है ये गाना?
तुम्हारे बिन जीना लगे घर में।
लिरिल जिंगल है, काफ़ी पॉपुलर हो गया था। ला ला। नमस्कार, मैं हूँ प्रीति सागर और मुझसे मिलिए प्रोग्राम गुफ्तगू में।
सिर्फ Rajya Sabha TV पर।
आज सरोकार में बात देश में बढ़ते जन आक्रोश और उसके दबाव में आती राजनीति की।
पब्लिक प्रेशर डेमोक्रेसी में तो रहेंगे, प्रजातंत्र का मजा ही है कि आपके पास पब्लिक ओपिनियन आपके पास आए।
दबाव पड़ता है, सांसद भी इंसान ही है और ये भी सच है कि इस बिल के पारित होने में विलंब हुआ है।
आज हमने 16 साल लिए, क्या फिर हम एक नया कानून लाएँगे जो 15 साल का होगा?
हमने अपनी कॉन्स्टिट्यूशनल कमिटमेंट को डिसरिस्पेक्ट किया है इस तरह के बिल को पारित करके।
समाज में एक डर होना चाहिए कि अगर मैं कुछ गलत करता हूँ या मैं कुछ गलत करती हूँ तो मेरे ऊपर एक्शन होगा।
देखिए सरोकार सिर्फ Rajya Sabha TV पर।
आपका मुद्दा। आपका हाल। सरकार तक पहुंचेगा आपका सवाल। Rajya Sabha TV बनेगा आपकी आवाज।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। आइए बात करते हैं कुछ और अहम खबरों की। लोकसभा अध्यक्ष सुमित्रा महाजन संसद की नई इमारत बनाने के पक्ष में हैं। इसके लिए उन्होंने शहरी विकास मंत्री वेंकैया नायडू को चिट्ठी लिखी है। स्पीकर के मुताबिक मौजूदा संसद भवन भविष्य में बढ़ने वाली जरूरतों को पूरा करने में सक्षम नहीं है। वो चाहती है कि देश को आधुनिक सुविधाओं से लैस एक नया संसद भवन मिले। उन्होंने शहरी विकास मंत्री से नई संसद के निर्माण पर विचार करने के लिए कहा है। पीटीआई के मुताबिक शहरी विकास मंत्रालय स्पीकर की चिट्ठी पर कैबिनेट के लिए एक नोट तैयार कर सकता है। संसद भवन 88 साल पुराना है। स्पीकर सुमित्रा महाजन के मुताबिक इसकी सीमित क्षमताओं की वजह से दिक्कतें पेश आने लगी हैं। उन्होंने नई बिल्डिंग के पक्ष में कई तर्क दिए हैं, जिसमें सबसे प्रमुख है मौजूदा भवन में बैठने की सीमित जगह होना। नई इमारत के लिए दो वैकल्पिक स्थल सुझाए गए हैं, एक संसद भवन परिसर में ही और दूसरा पास ही राजपथ की उस जगह पर जहां रक्षा और दिल्ली पुलिस के कुछ बैरक स्थित हैं।
राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने गुणवत्तापूर्ण शिक्षा और कौशल विकास को बढ़ावा देने पर जोर दिया है। रविवार को हैदराबाद में इंडियन इकोनॉमिक एसोसिएशन के सालाना अधिवेशन में राष्ट्रपति ने कहा कि कौशल विकास सीधे तौर पर रोजगार की संभावना से जुड़ा है और इसलिए कौशल विकास के साथ गुणवत्ता वाली शिक्षा देने पर जोर दिया जाना चाहिए। राष्ट्रपति ने कहा कि 700 से ज्यादा विश्वविद्यालयों के साथ भारत का उच्च शिक्षण तंत्र दुनिया के सबसे बड़े तंत्रों में से एक है, लेकिन चिंता की बात है कि दुनिया के 200 शीर्ष संस्थानों में देश के दो संस्थान ही शामिल हैं। प्रणब मुखर्जी ने कहा कि शिक्षा की पहुंच और उच्च शिक्षा के निजीकरण और वैश्वीकरण की बातों के बीच ये गुणवत्तापूर्ण शिक्षा पर चर्चा जरूरी है।
The need of the hour, therefore, today is to focus not only on education per se, but more important, the quality of education. The debate becomes even more pertinent.
रविवार को तेलंगाना के मेडक जिले में अपने फार्म हाउस पर मुख्यमंत्री चंद्रशेखर राव की तरफ से आयोजित महायज्ञ पंडाल में आग लग गई। इस घटना में किसी के हताहत होने की खबर नहीं है। इस समारोह में पहले राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी को आने का भी कार्यक्रम था, लेकिन आग लगने की घटना की वजह से उनका दौरा रद्द कर दिया गया। लोगों की भलाई और शांति के इस आयुध चंडी महायज्ञ का आयोजन किया गया था। पाँच दिवसीय इस यज्ञ की शुरुआत तेईस दिसंबर को हुई थी। वित्त मंत्री अरुण जेटली ने वैश्विक अर्थव्यवस्था में उठापटक और अस्थिरता के बावजूद भारतीय अर्थव्यवस्था के प्रदर्शन को काफी संतोषजनक बताया है। पीटीआई को दिए इंटरव्यू में वित्त मंत्री ने कहा कि जीएसटी समेत ढांचागत सुधार, प्रत्यक्ष कर को युक्ति संगत बनाना और कारोबार को आसान बनाना नए साल में उनकी सरकार की उच्च प्राथमिकता होगी। जेटली ने माना कि वैश्विक मंदी से पैदा चुनौतियों का सरकार ने अच्छी तरह से मुकाबला किया है। उन्होंने आने वाले वक्त में भारत की विकास दर में और बढ़ोतरी का भरोसा जताया है। उन्होंने कहा कि 2015 में दुनिया भर में उथल-पुथल रही, बावजूद इसके भारतीय अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर सात से साढ़े सात प्रतिशत तक रहने की संभावना है। अगले पंद्रह साल में भारत दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था होगा। British think tank Centre for Economic Business and Research का ऐसा मानना है। इस रिपोर्ट के मुताबिक 2030 तक भारत दसवें नंबर से सातवें नंबर पर पहुंच जाएगा। उस वक्त तक भारत के सकल घरेलू उत्पाद में यानी जीडीपी में पांच गुना उछाल आएगा। अभी भारत की जीडीपी 2040 अरब डॉलर है, जो अगले 15 साल में बढ़कर 10,133 अरब डॉलर हो जाएगी। साथ ही चीन दो हज़ार उनतीस तक अमेरिका को पीछे छोड़कर दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा। अमेरिका दूसरे, ब्रिटेन चौथे, ब्राजील पांचवें स्थान पर होगा। रिपोर्ट के मुताबिक भारत 2019 तक कॉमनवेल्थ देशों में सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा। इसकी अर्थव्यवस्था ब्रिटिश अर्थव्यवस्था को पीछे छोड़ देगी।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लाहौर यात्रा से पाकिस्तान में भारत के लिए विश्वास का माहौल बना है। इससे दोनों देशों के बीच तलखी दूर होगी। इससे औपचारिक बातचीत के पहले तनाव और टकराव दूर करने में भी मदद मिलने की उम्मीद है।
भारत पाकिस्तान के बीच औपचारिक बातचीत से पहले 15 जनवरी को इस्लामाबाद में दोनों देश के विदेश सचिव बैठक करेंगे। माना जा रहा है कि इसमें हुर्रियत विवाद से बचने के लिए बैठक का स्थान इस्लामाबाद रखा गया है। बैठक में आगे होने वाली औपचारिक चर्चाओं का खाका तैयार किया जाएगा, जिसका सीधा फायदा अगले साल पाकिस्तान में होने वाले सार्क सम्मेलन में दिखेगा।
I think uh, this uh, initiative of accommodative approach by both India and Pakistan will not only bring a very positive outcome for the citizens of these two countries, but for the SAARC nation as a whole.
Congress का एक धड़ा भी इस मुलाकात को दोनों देशों के रिश्तों में सहजता लाने की पहल मान रहा है। हालाँकि कांग्रेस ये नहीं मानती कि इससे कोई बड़ा नतीजा निकलकर सामने आएगा।
कभी कभी आवश्यकता पड़ जाती है प्रधानमंत्रियों को कि वो अचानक कुछ न कुछ करें। मैं तो नहीं समझता हूँ कि इस विषय पर कुछ खास ध्यान देने की आवश्यकता है।
भारत की ये कोशिश है कि पाकिस्तान के नेतृत्व के साथ व्यक्तिगत खरी खोटी का माहौल दूर किया जाए और शायद यही वजह है कि दिसंबर के पहले हफ्ते में जब विदेश मंत्री सुषमा स्वराज इस्लामाबाद गई थीं, तो उन्होंने भी नवाज शरीफ के घर पर जाकर उनकी चार पीढ़ियों से मुलाकात की थी। पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह भी इसी रास्ते पर आगे बढ़ना चाहते थे, लेकिन घरेलू राजनीतिक व्यवस्था की वजह से वो ऐसा नहीं कर पाए।
विदेश मंत्रालय ने जानबूझकर इस मामले पर चुप्पी साध रखी है ताकि पाकिस्तान के बारे में भविष्य की योजनाओं को बचाया जा सके। शुरुआत के लिए कोशिश यह है कि उन मसलों का व्यवहारिक हल खोजा जाए जो तात्कालिक हैं। राज्यसभा टेलीविजन के लिए कैमरा पर्सन चेतन शर्मा के साथ दिल्ली से अखिलेश सुमन।
भारत नेपाल सीमा के पास मधेसियों और नेपाल पुलिस के बीच झड़प में 16 लोग जख्मी हो गए। जख्मी होने वालों में शीर्ष मधेसी नेता और सद्भावना पार्टी के अध्यक्ष राजेंद्र महतो भी शामिल हैं। सीमा के पास जोगबनी विराटनगर इलाके में मधेसी प्रदर्शनकारी रानी कस्टम पॉइंट की नाकेबंदी करने की कोशिश कर रहे थे। पुलिस ने प्रदर्शनकारियों पर काबू पाने के लिए लाठीचार्ज किया और आँसू गैस के गोले छोड़े। बाद में पुलिस या कार्रवाई के विरोध में राजविराज और जनकपुर में कई जगहों पर विरोध प्रदर्शन शुरू हो गए। जनकपुर के रामचौक में झड़प में 12 प्रदर्शनकारी और एक पुलिसकर्मी जख्मी हो गया। मधेसी सुरक्षाकर्मियों के खिलाफ कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। नए संविधान का विरोध कर रहे मधेसी ज्यादा प्रतिनिधित्व की मांग कर रहे हैं। साथ ही सात प्रांतों वाली संरचना के तहत अपने मूल प्रांत के बंटवारे का भी विरोध कर रहे हैं। बांग्लादेश की एक अदालत ने कल इस बात की जांच के आदेश दिए हैं कि क्या पूर्व बांग्लादेशी प्रधानमंत्री और विपक्षी नेता खालिदा जिया के खिलाफ देशद्रोह का मुकदमा चलाया जा सकता है। बीएनपी प्रमुख खालिदा जिया पर उन्नीस सौ इकहत्तर के मुक्ति संग्राम के शहीदों के खिलाफ आपत्तिजनक टिप्पणी का आरोप है। अदालत के एक अधिकारी ने बताया कि मामले में बांग्लादेशी सरकार की मंजूरी लेने के बाद पुलिस को जांच करने के आदेश दिए गए हैं।
चीनी सांसदों ने रविवार को देश के इतिहास में पहला आतंकवाद विरोधी कानून पारित किया। इस कानून के तहत सरकारी एजेंसियों, सेना और पुलिस के बीच सूचनाओं का आदान प्रदान किया जाएगा। कानून के ज़रिए आतंकवाद के वित्त पोषण की रोकथाम और सीमा सुरक्षा बढ़ाई जाएगी। इसके अंतर्गत आतंकवाद विरोधी खुफिया केंद्र भी तैयार किया जाएगा। इसी के साथ चीन ने ही <clears throat> घरेलू हिंसा कानून भी पारित किया है। हालाँकि समलैंगिकों को इससे अलग रखा गया है। भारत दक्षिण एशियाई फुटबॉल परिसंघ यानी सैफ कप के सेमीफाइनल में पहुँच गया है। भारत ने नेपाल को आखिरी ग्रुप मैच में चार एक से हरा दिया। भारत के लिए लालिया जुआला झांगते ने दो गोल किए। इसके साथ ही 18 साल की झांगते ने भारत के लिए गोल करने वाले सबसे युवा फुटबॉलर की उपलब्धि भी हासिल कर ली। भारत के अलावा ग्रुप ए से श्रीलंका ने भी अंतिम चार में जगह बनाई है। भारत ग्रुप मैचों में अपराजय रहा है। बात मौसम की करते हैं। उत्तर भारत के कई राज्य शीतलहर की चपेट में हैं। ठंड की वजह से उत्तर प्रदेश में एक व्यक्ति की मौत हो गई। बढ़ते ठंड की वजह से लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है।
घना कोहरा, धुंध, अलाव या फिर चाय के सहारे ठंड से मुकाबला करते हुए लोग। पहाड़ी इलाकों से लेकर मैदानी क्षेत्रों तक कुछ ऐसा ही नजारा है। शिमला में बर्फ और घाटी में लगातार गिरते पारे और उस पर शीतलहर ने लोगों की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। लखनऊ में 5 जनवरी तक स्कूलों को बंद कर दिया गया है।
तकरीबन दो दो इंच कोहरा हमने देखा है इधर, तो बहुत ज़्यादा इससे पहले हमने इतनी सर्दी नहीं देखी।
ठंड का असर यातायात पर भी दिख रहा है। उड़ानों में देरी हो रही है तो वहीं कोहरे की वजह से कई ट्रेनों को रद्द कर दिया गया है।
यात्रियों को ठंड के कारण बड़ी दिक्कत हो रही है और पूरी रात भर पैसेंजर बैठे रहे हैं, ठंड का वो झेल रहे, कहर झेल रहे हैं।
भैया ठंड का ये असर है कि पब्लिक जो है मतलब देर में ही निकलती है, सुबह कोई पब्लिक दिखाई नहीं देती, स्नानार्थी नहीं आ रहे हैं।
ठंड की वजह से कई इलाकों में पारा माइनस में चला गया है। दिल्ली में तापमान में गिरावट दर्ज की गई। मौसम विभाग की माने तो आने वाले दिनों में पारा और भी गिरेगा। Bureau report, Rajya Sabha TV.
वहीं अमेरिका में बर्फीले तूफान की वजह से अब तक 40 से ज्यादा लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। रविवार को टेक्सास शहर में चार लोगों की मौत की खबर है। तो वहीं दक्षिणी अमेरिकी देशों पराग्वे, उरुग्वे, ब्राजील और अर्जेंटीना में भीषण बाढ़ के चलते एक लाख से ज्यादा लोग बेघर हुए हैं। ब्रिटेन में भी बाढ़ से हालात खराब हैं।
कहीं पेड़ उखड़े तो कहीं घर तहस नहस और कहीं गाड़ियाँ चूर चूर।
अमेरिका के कई शहरों में बर्फीला तूफान कहर बनकर टूटा है। अमेरिका के बर्मिंघम, टेक्सास, अलाबामा और मिसिसिपी समेत कई शहरों में दर्जनों लोग इस तूफान की वजह से अपनी जान गंवा चुके हैं।
30 seconds. I mean, it was just, I cannot believe that this amount of damage was done is probably 30 seconds, but it felt like a lifetime.
उधर दक्षिणी अमेरिकी देशों पराग्वे, उरुग्वे, ब्राजील और अर्जेंटीना में भीषण बाढ़ के चलते एक लाख से ज्यादा लोगों को अपना घर छोड़ना पड़ा है। बाढ़ से सबसे ज्यादा नुकसान पराग्वे में हुआ है, जहां नब्बे हजार लोग इससे प्रभावित हुए हैं। इन देशों में अल नीनो प्रभाव के चलते पिछले कई दिनों से जोरदार बारिश हो रही है।
No tenemos agua, no tenemos luz, no tenemos ni siquiera para comer ya. Eso es eh, impresionante.
वहीं ब्रिटेन में हालात और भी ज्यादा खराब नजर आ रहे हैं। जंगलों से लेकर बाजारों और रिहायशी इलाकों में सिर्फ पानी ही पानी नजर आ रहा है। बाढ़ के चलते जानवरों की जान भी खतरे में है। हालात को देखते हुए ब्रिटिश सैनिकों को बाढ़ प्रभावित इलाकों में तैनात किया गया है। इसके अलावा प्रशासन ने लोगों को मुस्तैद रहने को कहा है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
और इसी के साथ फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। आखिर में एक नजर हेडलाइंस पर। सीपीएम ने ममता बनर्जी और केंद्र सरकार पर साठगांठ के लगाए आरोप। कोलकाता रैली में धर्मनिरपेक्ष ताकतों को साथ लाने पर दिया जोर। टीएमसी ने कहा मौका परस्त है सीपीएम। पीडीसीए पर दिल्ली सरकार की जांच रिपोर्ट में अरुण जेटली का जिक्र नहीं। बीजेपी ने कहा माफी मांगे केजरीवाल। आम आदमी पार्टी ने जांच से भागने के लगाए आरोप। छत्तीसगढ़ में शहरी निकाय चुनाव के लिए नक्सल पीड़ित इलाकों में मतदान शुरू। बाकी जगहों पर आठ बजे से मतदान। ग्यारह निकायों के लिए दांव पर एक हजार से ज्यादा उम्मीदवारों की किस्मत। Startup India stand up India का खाका 16 जनवरी को होगा पेश। मन की बात में प्रधानमंत्री का ऐलान। गरीबों को योजनाओं का आसानी से फायदा पहुंचाना सरकार का लक्ष्य। और नेपाल के जोगबनी, विराटनगर, राजविराज और जनकपुर में पुलिस और मधेसी प्रदर्शनकारियों में झड़प। मधेसी नेता राजेंद्र महतो सहित 16 जख्मी। मधेसी संगठनों के सुरक्षाकर्मियों के खिलाफ कार्रवाई की मांग।